और पूजा धीरे धीरे आहिस्ता आहिस्ता आगे की ओर बढ़ते आएंगे। बस
नमस्कार दोस्तों, फिर से आप सभी का स्वागत है Namaste Bihar blog में। और हमारा रांची का आज का ब्लॉग स्टार्ट हो गया। हम सामने यहाँ पे धर्मशाला में रुके हुए थे और देख सकते हैं हम अपना सारा सामान वामान लेकर तैयार हो गए हैं और निकल गए हैं। और अभी हम जा रहे हैं pahadi Mandir, जो रांची में बहुत ही फेमस है। तो pahadi Mandir भी है और Ranchi lake भी है। तो हम दोनों चीज़ इसी ब्लॉग में आपको हम दिखाने का प्रयास करेंगे, तो बने रहिए। अभी मैं pahadi Mandir के पास में आ गया हूँ, जो पहाड़ों पर है और कुछ सीढ़ियाँ को चढ़ के जाना होगा हमें, तो हम आपको दिखाते हैं। तो जो सामने ऊंची आपको दिख रही है, वहाँ ऊंची चोटियों पर जो झंडा लहरा रहा है वही pahadi Mandir है, तो हमें वहीं पे जाना है। pahadi Mandir का मुख्य गेट है और यहाँ पे श्रद्धालु आप देखो काफ़ी सारा लोग यहाँ पर आए हुए हैं, दूर दूर तक भीड़ है, जबकि अभी मॉर्निंग का 7 बजा है। और pahadi Mandir को दर्शन करने के लिए कितने लोग यहाँ पर उमड़े हुए हैं और यहाँ पे आए हुए हैं, आप देख सकते हो। तो मंदिर के अंदर में चलते हैं और आपको दर्शन करवाते हैं। दोस्तों अब मुख्य गेट से जैसे ही हम ऊपर चलेंगे तो अभी हमें यहाँ से 2140 फीट की ऊंची तय करना है। ये था मुख्य गेट और वहाँ से सभी श्रद्धालु लोग ऊपर की तरफ आ रहे हैं और इधर ऊपर में चलना है।
अगला एक बार में पटकना है।
पूजा हो गया है, कृपया धीरे धीरे आहिस्ता आहिस्ता आगे की ओर बढ़ते रहेंगे।
ओकरा दे, ओकरा दे।
हेलो भैया, धीरे धीरे जाते रहिए भैया, छोटा करने के चक्कर में जाम ना करेगा, धीरे धीरे जाते रहेंगे। हेलो, आते आते आगे ऐसे भैया बढ़ते रहिए, धीरे धीरे बढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए, जो खड़ा है बढ़ते रहिए आगे।
अभी दर्शन करके आ गए हैं और श्रद्धालु का भीड़ देख सकते हैं काफ़ी उमड़ रहा है यहाँ पे। और मैं अपना बैग वगैरह ले लेता हूँ और चलता हूँ यहाँ से Ranchi lake. दोस्तों हमने अपना बैग ले लिया है और यही यहाँ पे रखने का जगह है, टोकन देते हैं और फिर आपस टोकन देंगे तो आपका सामान दे देंगे। मैं pahadi Mandir से जा ही रहा था लेक पे, तो सामने मुझे एक बहुत प्यारा सा मंदिर दिख गया जो बहुत पुराना लग रहा है, आप देख सकते हैं। और ये लेक के बिल्कुल पास में ही है। जब आप pahadi Mandir से आएंगे ना तो बिल्कुल सामने आपको दिख जाएगा, श्री लक्ष्मी नारायण मंदिर है, बहुत खूबसूरत है। तो हम लेक के पास में आ गए हैं, देख सकते हैं मेरे पीछे जो आपको दिखाई दे रहा है पूरा का पूरा लेक है और यहाँ से रांची शहर का पूरी खूबसूरती दिखाई देता है और यहाँ से आपको वो pahadi Mandir भी दिखाई देता है, तो हम आपको दिखाते हैं। यहाँ से पूरी शहर दिखाई देता है, देखिए कितनी खूबसूरत है। ये रांची शहर के बीचों बीच में बना हुआ ये लेक है जो काफ़ी दूर तक है, उधर तक है। और वहाँ पर कोई स्टैचू आपको दिखाई दे रहा है, वहाँ पे कोई स्टैचू दिखाई दे रहा है, ये देखिए। तो उधर भी जाने का रास्ता बना हुआ है शायद, तो चलते हैं उधर भी हम दिखाएंगे। और आप इधर देख सकते हैं वो मंदिर, pahadi Mandir मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखिए ऊंची वाली जो चोटी आपको दिखाई दे रही है, देखिए शायद आपको ढंग से दिख नहीं रहा होगा क्योंकि बहुत दूर है, यहाँ से 1.25 किलोमीटर दूर है। तो वही pahadi Mandir है जहाँ से हम अभी आपको लेकर आए हैं। और ये आप देख सकते हो यहाँ का खूबसूरती। अभी तो सुबह का समय है तब यहाँ पे लोग है नहीं, लेकिन मेरे ख्याल से शाम के समय में यहाँ पे बहुत सारे लोग होते होंगे। शहरों के बीचों बीच में ये बना हुआ लेक बहुत ही खूबसूरत है। उधर चलते हैं, देखते हैं किसका स्टैचू बना हुआ है।
जो मेरे मरहूम और मरहूमा के मग़फ़िरत का फ़ैसला फरमा दे। आप करवट करवट जगह जन्नतुल फिरदौस में आला ताला मकाम नसीब अनायत फरमा दे। आमीन। आते जाए भाई, और मस्जिद के अखराजात के लिए आप जो ताउन फरमाते जाएँ।
तो दोस्तों लगभग हम यहाँ पे 2-3 घंटा बैठे, काफ़ी शांत माहौल है और काफ़ी अच्छा वातावरण है। और शाम के समय में यहाँ ही पर सभी लोग आते हैं समय को स्पेंड करने के लिए, क्योंकि बहुत ही खूबसूरत जगह है। तो फिलहाल इस वीडियो के यहीं पे रहने देते हैं। तो वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों में अच्छा लगे तो शेयर करिएगा। फिर हम आपसे मिलते हैं एक नए ब्लॉग के साथ। जब तक के लिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Bye bye, take care children.